सरकार ने कहा इस साल सरकार ने ग्यारह साढ़े ग्यारह लाख करोड़ बाजार से उठाए, ब्याज दरें ऊंची रहीं क्योंकि सरकार बाजार से कर्ज उठाने पहुंची। अब अगर सरकार अगले साल कह रही है कि हम थोड़ा कम कर्ज उठाएंगे तो क्या ब्याज दरें कुछ बाजार में सस्ती होती दिखेंगी?
हाँ, ये बात हमने बॉन्ड yeild पर आज दबाव के तौर पर देखी। बजट पे, बजट के बाद बजट की के असर को समझने के लिए दो आंकड़े महत्वपूर्ण होते हैं। शेयर बाजार तो उत्साहों पर चलता है, शेयर बाजार तो उत्साह, सेंटीमेंट, मैसेजिंग पर चलता है, पर बॉन्ड market शेयर सरकार के, के खजाने का असली आईना होता है। तो चूंकि सरकार ने अपना, अपनी कर्ज की मांग का एक बड़ा हिस्सा, करीब पाँच लाख अस्सी हज़ार करोड़ रुपए, शायद पाँच लाख अस्सी हज़ार करोड़ रुपए का हिस्सा, अगर मैं आंकड़ा सही याद कर पा रहा हूँ, पाँच से साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए का हिस्सा हमारी आपकी छोटी बचतों पर ट्रांसफर कर दिया।
बिल्कुल
तो सरकार अगले साल जितना कर्ज लेगी उसमें बारह लाख करोड़ रुपए ही केवल बाजार से उठाएगी और बाकी हिस्सा छोटी बचतों से लिया जाएगा। सरकार की कोशिश ये भी थी शुभम इस वजह से कि सर, राज्य सरकारों के कर्ज क्राउड आउट ना हो, और इसलिए भी थी क्योंकि ब्याज दरें बढ़ी हुई हैं और लंबे समय के लिए ब्याज दरें बढ़-, बढ़ने की संभावना है, और इसलिए अब सरकार के कर्ज कार्यक्रम का दबाव कम से कम रिजर्व बैंक के सर से तो हट गया।
घट गया है,
रिजर्व बैंक को अब बाजार में ज़्यादा तरलता की आपूर्ति नहीं करनी होगी। पिछले साल के बराबर भी मनी मनी सप्लाई रखकर बाजार में काम चलाया जा सकता है। तो आप ये मान सकते हैं कि अगर सरकार के कर्ज कार्यक्रम की वजह से, से, से ब्याज दरें बढ़ती थी तो शायद उसकी वो, वो ये मोर्चे पर थोड़ी सी आपको राहत मिलेगी। लेकिन ब्याज दरें बढ़ाने में केवल सरकार का कर्ज कार्यक्रम ही एक फैक्टर नहीं होता, महंगाई भी एक बड़ा फैक्टर है और महंगाई के कारण अभी ब्याज दरों पर दबाव बना रहेगा।
फैक्टर है। सर अगला क्वेश्चन फिंगर क्रॉस रख के, हमने पिछले तीन बजटों में देखा कभी कोविड आ गया, कभी रूस यूक्रेन का युद्ध आ गया, ठीक है, हम मान के चलते हैं कि ये सरकार बजट लाई है, इस साल सब अच्छा अच्छा होगा, ऐसी उम्मीद तो की जा सकती है। Fiscaldeficit सरकार ने कहा है 5.9% रखेंगे, 6.4 से घटाकर। ये बाजार को क्या ये भी पसंद आया और क्या ये अनुशासन रखना चुनावी साल में संभव होगा?
वैसे लक्ष्य बहुत महत्वाकांक्षी है 6.4 से 5.9 परसेंट का, लेकिन आ, सरकार हमेशा Fiscaldeficit को लेकर थोड़े उत्साही लक्ष्य ही रखती है ताकि जिससे घाटे को कम किया जा सके। पर दरअसल Fiscaldeficit अगले साल बढ़ा नहीं, या सरकार ने Fiscaldeficit घटाने का जो संकल्प जाहिर किया वो भी शेयर बाजार को भी पसंद आया और अर्थशास्त्रियों को भी, जो लोग मैक्रो economy में या, या पब्लिक finance की पिक्चर है, तस्वीर समझते हैं, उन देखते हैं, उनके लिए ये बेहतर है। पर यहाँ एक, एक, एक कैविएट है शुभम, एक, एक असंगति है। असंगति ये है कि अगले साल अगर भारत की आर्थिक विकास दर सिक्स परसेंट के आसपास रहती है, महंगाई दर अगर सात परसेंट के आसपास रहती है, नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ रेट करीब ग्यारह परसेंट के आसपास रहती है, तो इस ग्यारह परसेंट की विकास दर पे आ, सरकार के राजस्व में बढ़ोतरी की दर में गिरावट होगी और उस राजस्व की बढ़ोतरी की दर में 5.9 परसेंट पर Fiscaldeficit को रोक पाना थोड़ा मुश्किल होगा।
मुश्किल।
लेकिन होगा क्या, ये हम अगले साल छः महीनों के भीतर जब आंकड़े आएंगे तब पता चलेगा कि सरकार के पास कितनी टैक्स बायंसी नजर आई है।
सर चांदी का इस्तेमाल केवल गहनों के लिए नहीं होता है, इंडस्ट्रियल मेटल भी है, ऑटो सेक्टर लीजिए, सोलर पैनल लीजिए, एलईडी, बहुत सारी जगह चांदी का इस्तेमाल होता है। चांदी के इंपोर्ट पर सर ड्यूटी बढ़ गई, ये खबर कैसे ली जाए?
importduty में बढ़ोतरी, हमें लगता है कि पिछले दिनों में चांद, में चांदी को लेकर भी तमाम तरीके के सवाल उठे थे, ड्यूटी डिफरेंशियल को लेकर सोने चांदी और प्लेटिनम, प्लेटिनम, प्लेटिनम के, प्लेटिनम के बीच में।
और सर वो भी 15%, शुरुआत पाँच पाँच से होती।
हाँ, तो ये तो जो चांदी को भी एक किस्म का डिमेरिट इंपोर्ट मानकर उसको उसके आयात को डिस्करेज करने की कोशिश की गई।
मान गए
विदेश विदेशी मुद्रा भंडार पर दबाव जो बना हुआ है उसे लेकर लेकर ऐसा लगता है कि सरकार ने चांदी को पर ड्यूटी लगाने को टारगेट किया और है और चांदी की ड्यूटी की ड्यूटी से ठीक ठाक रेवेन्यू भी मिलना चाहिए सरकार।
मिलना चाहिए, बिल्कुल। तो अब सोने की तरह, प्लेटिनम की तरह चांदी पर भी इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी। ये इंपोर्ट जो कस्टम्स बड़े थे सर, उनमें और कोई बड़ा ऐसा हेड आपको लगता हो silver के अलावा जिसका वो कोई बाजार पे बड़ा असर दिखेगा?
बाकी शुभम, बजट भाषण के हिसाब से आप देखें तो कोई बहुत बड़ा असर हमें नहीं दिखाई देता है। अगर आप हाँ, अगर आप ध्यान सिगरेट देखें, सिगरेट तो डिमेरिट गुड है, सिगरेट तो आसान सरकारें बहुत आसानी से और पुराने दौर से आ, से इसे आ, इस पर टैक्स लगाती रही हैं।
सिगरेट पे जरूर लगा दिया सर,
हैं जो आ, बाकी बदलाव कस्टम ड्यूटीज़ के के क्षेत्र में है वो अलग अलग सिलेक्टिव प्रोडक्ट्स पर हैं जो हर वित्त उसमें वित्त मंत्री करता है। और इसलिए अगर आप देखिए कि कोई बड़ा एडिशनल रेवेन्यू मोबिलाइजेशन भी इस बजट में नहीं दिखाई देता, बल्कि पैंतीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू loss इनकम टैक्स में में रियायतों के कारण दिखाई देता है।
नहीं है सर। एक दो सवाल ले सकता हूँ?
हाँ, सवाल लेते
बिल्कुल सर। मधुसूदन द्विवेदी जी का एक सवाल है, वो ये कह रहे हैं कि आ, सरकार नेचुरल फार्मिंग और इन सब पे भी आगे बढ़ रही है, क्या ये भी फर्टिलाइजर सब्सिडी को घटाने की एक कोशिश है?
एक आ, स्कीम आई है इस बजट में जिसका नाम आ, शायद सम्मान है, है या एक एक हाँ एक इसकी स्कीम वित्त मंत्री ने घोषित की थी।
आ, कुछ हाँ, एक इसकी
मैं शुभम जब तक उसको देख रहे हैं कि उस स्कीम का नाम क्या क्या है, है शायद उस स्कीम का नाम आ, आ, सम्मान सम्मान जैसा कुछ नाम ने सुना था। वो स्कीम प्रधानमंत्री वो स्कीम फर्टिलाइजर के बैलेंस्ड यूज़ को प्रेरित करने के लिए है और शायद सरकार आने वाले समय में बड़े अभियान के तहत यूरिया और डीए, खासतौर से डीएपी की खपत कम करने की कोशिश करेगी और एसएसपी जैसी खादों को बढ़ावा देने की कोशिश करेगी उन फर्टिलाइजर्स को।
हाँ।
उसकी वजह यह है कि सब्सिडी का बोझ फर्टिलाइजर पर कम किया जाना है, तो इसलिए जो बैलेंस फर्टिलाइजर यूज़ है उसको बढ़ाया जाएगा। एक काम सरकार ने शुरू ही कर दिया है कि अब खाद जो भारत में मिलती है उसकी कॉमन ब्रांडिंग की जा रही है और खाद की खरीद करने वालों के सारे डिटेल्स रखे जा रहे हैं ताकि कालाबाजारी रोकी जा सके। तो फर्टिलाइजर के यूज़ को सीमित करने की कोशिश तो होगी ही।
सर एक सवाल बहुत बार बार आ रहा है, कई लोगों का आ रहा है, वो तो पूछ प्रणाम।
प्रणाम इस स्कीम का नाम है। हाँ, PM programme for restoration of awareness and nourishment of amelioration of mother earth, इसका नाम आ, सरकार आ, ये सरकार नामों नामों पे, पे काफ़ी काम करती है, है अच्छे अच्छे नाम क्वाइन करने के लिए। तो इस ना मदर अर्थ को प्रणाम स्कीम है और इस स्कीम में इंसेंटिवाइज स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को इंसेंटिवाइज करेंगे अल्टरनेटिव फर्टिलाइजर्स के यूज़ के लिए। स्कीम के डिटेल्स अभी हमारे पास नहीं है, शायद वो बाद में उर्वरक मंत्रालय जारी करेगा।
बाजार को शायद बजट समझ में आने लगा है या मुनाफा वसूली आ गई है। जो sensex एक हज़ार पॉइंट ऊपर था अब सात सौ पॉइंट ऊपर रह गया है, ऊपर से सर मुनाफा वसूली बाजार में आ गई है।
स्वाभाविक सी बात थी कि बाजार का, बाजार को बाजार जैसे हमने शुरुआत में कहा था कि बाजार का कुछ बिगड़ा नहीं इसलिए बाजार खुश था, लेकिन बाजार को कुछ मिला नहीं, मिला नहीं तो उसके बाद अब मुनाफा वसूली का मौका बाजार को दिखाई दे रहा है।
खुश था। सर एक आखिरी सवाल, इसके बाद वाइंड अप कर सकते हैं। आखिरी सवाल ये कि लोग कह रहे हैं कि ये आखिरी बजट था सरकार का, क्या अगले बजट में 80C पे सरकार कुछ कर सकती है? 80C को लेकर कम से कम सर मेरे पास पाँच सवाल आ चुके हैं, इसलिए लेना जरूरी है।
आ, <laughs> अगले बजट, अब अगला बजट तो जुलाई में आएगा अगले साल। अगर आप अगले पूर्ण बजट की बात करें, खासतौर से वित्त विधेयक की बात करें, तो अब तो चुनाव के बाद बजट आएगा, तब देखा जाएगा। पर सरकार का इरादा टैक्स के जरिए बचतों को प्रोत्साहित करने का दिखता नहीं है। इस बजट के हिसाब से देखें और एटीसी में जो जेटली के समय बढ़ोतरी हुई तो इसके बाद से अभी तक देखें, सरकार बचत को प्रोत्साहित करने के लिए टैक्स, इनकम टैक्स को आधार नहीं बनाना चाहती। और एक चीज चलते चलते और जानना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि इनकम टैक्स में इन रियायतों का ये जो, जो पूरा पूरा आपको कंफ्यूजन दिखाई देता है, ये दिखाई देता है, इसके पीछे संदेश समझना जरूरी है। जैसे जैसे इनकम टैक्स पेयरों की संख्या बढ़ती है, पेयर्स की संख्या बढ़ती है, सरकार के पास रियायतें देने की संभावना सीमित होती जाती है।
लेकिन सर ये खबर आपको नहीं लगता बहुत चिंता वाली है? आप, हमने अभी इकोनॉमिकम किया था, बचना है तो बचाने दीजिए। सरकार अगर बचतों को ही डिस्करेज करेगी और हम दशकों के निचले स्तर पर चल रहे हैं, बड़ी आबादी बचत करती है, अगर सरकार उसको डिस्करेज करने लगी तो हम अपनी ही मुसीबत बढ़ा रहे हैं।
हाँ, और ये बात, और ये आपको इसका असर दिखाई पड़ेगा जो हम लोगों ने विस्तार से चर्चा की थी कि भारत में बचत का ढांचा प्रोत्साहन पर ही चलता है। और भारत में क्या पूरी दुनिया में बचत का ढांचा प्रोत्साहन पर चलता है। हमने अपने इकोनॉमिकम में विस्तार से चर्चा की थी और बताया था कि सरकारें ही बचत कराने का काम सरकारों ने अपने सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में में ब्रिटेन में शुरू किया था और वहां से भारत में बचतों की परंपरा आई, नेशनल सेविंग्स ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया। तो ये सरकार को सोचना होगा कि भारत की वित्तीय बचतें अगर गिरती चली गई तो उसके कर्ज की जरूरतें कौन पूरा करेगा। इस साल सरकार देखिए ना, जितना सरकार बाजार से कर्ज ले रही है उसका लगभग आधा हिस्सा हमारी आपकी छोटी बचतों से ले रही। तो शायद सरकार की कोशिश ये है कि बचतों में टैक्स इंसेंटिव ना दिया जाए। अभी और एक वजह लगती है मुझे, जो मैं आंकड़ों को भीतर से पढ़ने की कोशिश कर रहा हूं शुभम, वजह यह लगती है कि चूंकि अभी ब्याज दरें ऊंची हैं तो बचतों पर एक प्रोत्साहन बना हुआ है। आमतौर पर छोटी बचत स्कीमों पर भी ब्याज दरें सात फीसदी, साढ़े सात फीसदी के आसपास हैं, बैंक बचतों पर भी ब्याज दरें साढ़े सात, साढ़े सात फीसदी के आसपास हैं। तो इस समय सरकार शायद टैक्स को से कोई सीधी राहत देने के मूड में नहीं दिखती। पर अगर इनकम टैक्स की नई रिजीम पर सरकार का फोकस देखा जाए तो सरकार ये चाहती है कि कमाइए और सीधे टैक्स चुकाइए, बचत और सुरक्षा की व्यवस्था आप अपने अलग से करिए। आपके, आप, ये आपके ऊपर है कि आप कितना बचाते हैं और कितने, और अपनी सुरक्षा पर, अपनी वित्तीय सुरक्षा पर, अपने भविष्य की सुरक्षा पर, अपने पेंशन पर कितना पैसा, कितना खर्च करना चाहते हैं।
क्या खर्च करते हैं, दिक्कत नहीं है, हम बचा लेंगे, आप बस टैक्स में रियायत तो दीजिए, हम तो उसको बचाने के लिए करने के लिए तैयार ही हैं।